Hello friends, welcome to my channel Aasma Ki Recipe. Friends, आज मैं लेकर आई हूँ kaleji की रेसिपी, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और बनने में बहुत ज़्यादा आसान है और बिल्कुल इसको हम एकदम सिंपल तरीके से बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए देख लेते हैं इस kaleji को हमने कैसे बना के तैयार किया है। तो यहाँ पे एक के जी मैंने kaleji ले ली है और ये देखिए इसको मैंने अच्छे से धो के साफ़ कर लिया है। तो अभी मसाले ले लेते हैं। दो चम्मच धनिया, एक चम्मच नमक, आधा चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और साथ में हमने ले लिया यहाँ पे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना। तो एक कढ़ाई में मैंने तेल डाल लिया है, सरसों के तेल का यूज़ कर रही हूँ मैं यहाँ पे, आप किसी भी तेल में बना सकते हो। तो तेल यहाँ पे गर्म हो चुका है, अभी इसमें हम kaleji ऐड कर देंगे। इसको तेल में हमें फ्राई करना है। तो kaleji में कोई भी पानी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती है, इसमें बहुत ज़्यादा पानी छूटता है kaleji से अपना ही। तो अभी इसको हम पाँच मिनट के लिए अच्छे से भूनेंगे। तो यहाँ पे इसके साथ में ही हमें अदरक लहसुन का पेस्ट भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी, जिससे अदरक लहसुन का कच्चापन निकल जाए और अच्छे से अदरक लहसुन की खुशबू kaleji के अंदर आ जाए। तो ये देखिए काफ़ी सारा मैंने यहाँ पे लहसुन लिया है, अदरक लहसुन का पेस्ट बना लिया है। तो अदरक लहसुन का इसमें बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है, तो इसको काफ़ी सारा डालिए। तो यहाँ पे अच्छे से इसको चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे और इसको चलाते हुए हमें पाँच मिनट तक बढ़िया करके भूनना है। तो जो लोग kaleji खाते हैं उनको पता है कि ये रेसिपी कितनी बढ़िया होती है, कितनी टेस्टी लगती है। तो एक बार आप मेरे तरीके से बनाओगे तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया kaleji बन के तैयार होगी। तो अभी साथ में ही मैंने इसमें नमक डाल दिया है यहाँ पे। तो अभी इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और नमक अदरक लहसुन के साथ में इसको हम भूनेंगे बढ़िया करके। दो मिनट के लिए मैं इसको अच्छे से अभी मसालों को खोल के भून रही हूँ, लेकिन अभी हम इसको ढक देंगे जिससे हमें इसको गलाना भी है। तो थोड़ा सा अभी इसको हम दो मिनट के लिए ऐसे खोल के मसालों को अच्छे से भून लेते हैं। और अभी मैं इसको यहाँ पे कवर कर दूँगी, जिससे इसको हमें गलाना भी है और इसका जितना भी पानी निकलेगा तो सारा एक्स्ट्रा इसमें जलाना है हमें। तो ये देखिए खोलने के बाद में मैं यहाँ पे इसको पाँच मिनट हो गए हैं भूनते हुए, ये देखिए। तो अभी हमें इसमें मसाले भी ऐड करने हैं, सूखे मसाले। तो इसी टाइम पे मैं इसमें मसाले ऐड कर दूंगी। तो ये देखिए जो मैंने पहले आपको मसाले दिखाए थे यहाँ पे, ये सारे इसमें हम ऐड कर देंगे। तो सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो आप देख सकते हो कि इसमें से कितना पानी छूटा है, क्योंकि kaleji में बिल्कुल भी पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती है। इसमें से अपना ही बहुत ज़्यादा पानी छूटता है और उसी में kaleji गल जाती है। एक्स्ट्रा पानी डालने की इसमें कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो आप देख सकते हो कि कितना पानी इस kaleji इसमें छूटा है। तो अभी मसालों को अच्छे से भून लेंगे हम। तो यहाँ पे मैं इसको ढक दूँगी और ढक ढक के हमें इसको बीच बीच में चलाते हुए पकाना है।
जितना भी इसमें पानी है इसको सारे को हमें जलाना है, एकदम ड्राई करना है इसको। तो इसको ड्राई करते हुए मसाले भी अच्छे से भुन जाएंगे हमारे और kaleji भी अच्छे से यहाँ पे गल जाएगी। तो इसको मैं बीच बीच में चलाते हुए दिखा रही हूँ आपको और इसको बीच में हम ढक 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 के इसको पका रहे हैं। तो ये देखिए फिर से मैंने इसको ढक दिया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया से यहाँ पे पानी एकदम सूख चुका है, जल चुका है। तो कितनी बढ़िया से हमें दिखाई दे रहा है कि kaleji हमारी अच्छे से भुन चुकी है। आप देख सकते हो कि कितना बढ़िया सा इसमें कलर आया है, इसको देख के ही मुंह में पानी आ रहा है। तो अभी मैं दिखाती हूँ आपको कि kaleji गली है या नहीं। तो ये देखिए कितनी बिल्कुल इजीली आराम से ये टूट रही है, बहुत ही बढ़िया से kaleji हमारी गल चुकी है। तो अभी हमें इसमें पानी ऐड करना है। अगर आप फ्राई kaleji बना रहे हो तो बस इसी तरह से आप यहाँ पे इसको खा सकते हो, लेकिन इसमें थोड़ा सा हमें पानी भी डालना है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इसमें और इसको चटपटा और तीखा स्पाइसी बनाने के लिए आधा चम्मच ले लिया है कसूरी मेथी, इसको मैंने रोस्ट करके और हाथ से क्रश कर लिया है। आधा चम्मच ले लिया है हमने यहाँ पे कुटी हुई मिर्च का पाउडर यानी चिली फ्लेक्स, और आधा चम्मच लिया है यहाँ पे हमने भुने हुए ज़ीरे का पाउडर और दो तेज़ पत्ता। तो ये सारे मसाले मैंने इसमें डाल दिए हैं, इससे kaleji और भी ज़्यादा टेस्टी बनके तैयार होगी। तो यहाँ पे मैं इसमें थोड़ा सा भी पानी डाल दूँगी, बिल्कुल आधा गिलास पानी डालना है हमें, आधा गिलास से भी कम, ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है। तो यहाँ पे थोड़ा सा बिल्कुल मैंने पानी डाल दिया, ये देखिए आधा गिलास, क्योंकि kaleji में ज़्यादा पानी अच्छा नहीं लगता है, बिल्कुल ये भुनी भुनी सी अच्छी लगती है, एकदम फ्राई फ्राई सी। तो बस इतना सा ही पानी डालना है हमें और, और इसको पाँच मिनट के लिए पका लेंगे हम, थोड़ा सा जब तक इसमें बॉयल आता है। तो इसको ढक देंगे और फिर मैं अभी पाँच मिनट के बाद में मैं आपको इसको फिर से दिखाऊंगी। तो फ्रेंड्स बिल्कुल अगर आपको मेरे तरीके से kaleji बनानी है तो इसको बिल्कुल भी वीडियो को स्किप मत कीजिए और कंटिन्यू इसको पूरी वीडियो को देखिए, तभी आपको समझ में आएगा। तो ये देखिए पाँच मिनट के बाद में कितनी बढ़िया सी यहाँ पे हमारी kaleji की रेसिपी बनके तैयार है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि कितना टेस्टी ये देखने में ही लग रहा है, तो खाने में कितना टेस्टी होगा। फ्रेंड्स इसमें मैंने दो तीन हरी मिर्च भी डाल दी थी अभी इसमें ऊपर से, जिससे देखने में अच्छा सा लगता है। तो चलिए अभी इसको सर्व करते हैं। फ्रेंड्स आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पे हम कुछ नींबू की स्लाइसेस और प्याज की स्लाइसेस रख देंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी बनाई हुई रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए, जिससे मेरी वीडियो के आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिए। तो फिर मैं आपको मिलती हूँ अपनी एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स बाय।